नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि बगवान महावली हनुमान जी के शुरबाशी आप शबी बहुत अच्छे होंगे अपने घर में स्वस्थ होंगे दोस्वों आप शबी को बता दी कि आने वाल खुचियों शे मिठाई बांटेंगी और घर परिवार में एशी खुचियों की लहर दोड़ने वाली है दोस्तों जानकर शवी लोग हक्के बक्के रहने वाले हैं कि दोस्तों आप शिभी को बिता दें कि आप तो जानते हैं कि गर्वक की सितिय अशिमें आपके लिए शुभवने होई है परंदर दोस्तों शाधिर कि महामली हुनुमान जी जारबी अशिरबाद अब आप शिभी के कंडली में पढ़ने वाले हैं कि दोस्तों आप शुभी को बिता दें कि गले 48 गंटों के अंदर जो गरों के स्तिती बन रही है दोस्तों उन्हें आपको शुभी परकार के दुश्मनों शे मुक्ति मिलने वाली है जिया दोस्तों और शंकटों की नीदान महाबली हनुआन जी आप शुभी के लिए बहुत बड़ी बड़ी खुशकबरी लेकर आए हैं जिया दोस्तों तो दोस्तों हमारा आप शुभी शे बस यही विनमर निवे दर रहेगा कि आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें और दोस्तों शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्याशे शमय निकाल कर पड़ेगा जै है दोस्तों शादे शादो आप शिवी को बता दें कि यह जो भी बड़ी कुशकबरी आपको मिलने वाली है कौन-कौन से चित्रों में मिलने वाली है और दोस्तों इन शिवी के लिए आपको कौन से विश्यश बातों का ध्यान रखना भी अगली 48 घंडों क के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी होगा दोस्तों सभी बातें घरों के गोसर परनिमीत आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं जैने जान लेंगे तो दोस्तों आप शिवी का जीवन पूरी तरह शंपन हो जाएगा उश्य पलतों जो भी महावली हनुमान जी के शच्चे पेरिभकते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू किजीगा और कमेंड बॉक्ष में शच्चे मन शच्चे हिर्दे भावशी जय हनुमान जय शंकर मोजन जरू लिखेगा दोस्तों महावली हनुमान जी का शिम शिर्वाद आप शिवी को प्राप्त होगा ज दोस्तों बगवान श्री किष्ण कहते हैं कि जीवन में क्या करना है या हमें रमायन शिखाती है जीवन में क्या नहीं करना है या हमें महाभार शिखाती है और जीवन को केश्य जीना है या हमें श्रीमत भागवत गीता शिखाती है दोस्तों श्रीमत भागवत गीता में य प्रंतु कोई तक्दिर वाला ही दिल की आवाज को शुन पाता है जिए दोसों जिनके भी अच्छे कर्म जिनके भी अच्छे नैत्रुत होते ही वही भगवान के इस नैत्रुत को शमझ पाते ही भगवान के इस अश्पर्ष को शमझ पाते ही जिए दोसों तो दोस्तों शाद बात करते हैं कि अगले 48 घंटों के अंतर आप शबी के जिवनकाल में महावली हनमान्ज के शिरबाशी कौन-कौन शे बड़े और महत्पुन बदला होने वाले हैं कौन-कौन शे दस बड़े खुशकवरी आपको मिलने वाले हैं शाती कौन से विश्चेश बातों का शंपन हो शकता है धर्म कर्म शंबंदी कारियों में भी आपकी विश्चेश समय रूजी रहेंगी तथा आपका निश्वार्त योगदान समाज में भी आपका मांशमान और फिर इजद परितिष्टा में भी बड़ोत्री करने वाले हैं दोस्तों यह में आर्थक इस्थित कुछ नौक्षान यह में हो शकते हैं तो दोस्तों यह में बहतर होगा कि भारी शंपरकों से आपको दूरी रखना चाहिए दोस्तों प्रिस्थिती को कुरोत के बजाए शांती पून तरीके से निप्टाएं तो आपके लिए ज्यादा उचित रहेगा और इसको प्राहन द इसलिए खुद यह काम को पूरा करने के आपको चुछ करें यह आपके लिए बैतर होंगी दोस्तों यदि आप नया घर खेंदेना चाहते हैं या फिर नए घर को शिफ्ट करना चाहते तो दोस्तों इन बातों में देरी हो शकती है यह आपको धहरी रखने की आवश्यकता ह की दोस्तों इश में बता दें कि आपके योगता और फिर छमता खुल कर लोगों के शामने जाहिर होने वाली है दोस्तों विद्यारतियों को केरीर शमंदी किसी शमळाखां भी मिलेगा किसी Desktop विजय भी हिए हाशिल करने वाले था दोस्तों प्रंतु आलेश्तो ये आपके लिए बैतर होंगे क्योंकि दोस्तों येश में आप जो है अपनी शमताओं का भरपूर उप्यों करने का शमय होगा तो दोस्तों येश में को बिल्कुल ना गवाएं और अपने कारियों के प्रति अपने ध्यान को केंदे रखें दोस्तों अगर किशी वहां या फिर शम्मत्ति की खर्दने की रिन लेने की युजना बना रहे हैं तो दोस्तों ये ये युजना को अस्तिगित रखें क्योंकि दोस्तों इनमें आपको लाब केती नहीं होंगी और इसके उप्रान दोस्तों येश में आपको बता दें कि दोस बब शक्ति है जेव शेले को शुदारने क्या होई शक्ता होगी जिसे दोस्तों आपके लिए मन चाहे बरिजल पाना आशान होगा और इसको ब्रावद सबस्ती है आपके लिए जय को से महँगे आपको बता दें कि दोस्तों यह समय इमोशनल होने के बजाए चदुराई इसमें पर सम्रिएगा दूस्तों बटवारे शमादी कोई भी कार्या यह मत्युस्ता से हलो सकती है दूसनों आपको प्रयाश करना चाहिए कि यश्में आपको द्हरी बनाकर रखना चाहिए और इसको ब्राद दोस्तों यह समय होंगे आपको बता दें कि आपको कई शारी बातों की चिंता का नुभव होगा दोस्तों अधिक विचार करके आपके वल चिंता बढ़ा रहे हैं दोस्तों यदि समस्या का शमदान खुद से नहीं मिल पा रहा है तो दोस्तों किसी की मद्द लेना यश्में आपके लिए आउश्य होगे दोस्तों आपको बता दें कि भावनों को कावु में रखकर पिस्तिती का हल रूने की आप कोशिश करें और यश्में आप अच्छी हल भी डून पाएंगे और इसको प्राद द समय है आपके लिए उस पर कोई भी महत्पुन कारिश शंपन होच रखता है राज की मामलों में भी के श्रमंदी स्थियां आपके पक्ष में रहेंगी शाती दोस्तों दूसरों के मामले में हस्पेक्ष ना करें अकारण ही लोग आपके खिलाप हो जाएंगे इस बात का शाहिए शादी दोस्तों आप जो यह में अपनी आर्थिक श्रमंदी का भी ध्यान रखें किसी भी कारे में व्यर्थी पेशा खर्चना करें यह आपके लिए बैतर होगी आपके लिए उसे महोंगे आपको बता दें कि दोस्तों आप शम्मरीद सभी बातों में संदुलन ब लेकिन दोस्तों यह उतना आशान भी नहीं है शमस्याओं की तरफ अधिक ध्यान दे कर उनको दूर करने के आपको यह में कोशिज करते रहना चाहिए यह आपके लिए बैतर होगे और इसको प्राण दोस्तों यह में आपकी केरेर को लेकर बात केरेर अर्थात आपके वह जरूरी होगा दोस्तों शीनियर्स लोगों के साथ समंद्ध खराब नो करें तथा बदलते परिवेश में अभी लाप की उतनी उम्मिद ना रखें जितनी आप रख रहे हैं दोस्तों यह में आपके लिए बैतर होगे कि आपको कारें पर अपने ध्यान को गंदर रखें औ और नये लोगों से ववैर करते शमय आपको यह में सजीत रहना चाहिए दोस्तों शाथी करमचीरियों की गति दियों पर भी यह आपको नजर रखना चाहिए और इसको प्रवावशाली वेक्तियों के रिशाथ अपने शम्मनों को और अधिक मजबुत करें ये शम्मन आपके तरकी फायदमन शाबित कराने वाले हैं दोस्तो मचनरी श्टाप आदि से जुड़े छोटी मोड़ी परिशानिया उट सकती है उन पर काम करना परिशानियों से निकाल देगा तो दोस्तों शम्मन जरूर उन पर काम करें और इसको प्राद दोस्तों शम्मन आपके केरेट के लिए शम्मनोंगे आपके वायशाय के लिए शम्मनोंगे आपको बता दे इसलिए दोस्तों यश्मी सिंता करने की आउशक्ता निभी नहीं होगी अब लाइब के लिए समय होगे आपको बता दे कि जो इसाती के शाथ किसी भी बात को लेकर तक्रार भी हो शकती है इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए प्रेम शुमदों में भी आप यश्मी समय बैसना करें यह आपके लिए बैतर होगे और इसके प्रादो से शुमे आपके लव लाइब के लिए समय होगे आपके पारिवरिक जीवन के लियाश चे अचा रहेगा प्रेम शुमदों में गलत फिर्मिया उत्पन हो शकती है इन्हें अपने काम पर हावी नो होने दें यह आपके लिए बैतर होगे और इसको प्रादो से शुमें अगर आपकी स्वास्त देने सिहत को लेकर बात करें तो दोस्तों यह में साड़ी कमजोरी और जोड़ों में दर्द की शमस्याल आपको परिशान कर सकती है आयरुविदिक इलाज आपके लिए बहुत ही उचित रहे और इसको प्रादो से शुमें बुरी आतों तो था बुरी स्रंगत से आपको दूरी बना कर रखना चाहिए परिवार के किसी वरिश रदस के श्वासमंदी टेंसर भी आपको यह शुमें रहने वाले हैं